हाय दोस्तों, ये heat and mass transfer का लेक्चर नंबर 34 है और इस लेक्चर में हम कंपोजिट और hollow sphere के लिए एक Numerical करेंगे। ये Question No. 2 है, तो चलिए देखते हैं। देखिए ये हमारे पास है Question No. 2। A spherical thin walled metallic container is used to store liquid nitrogen at minus one ninety degree Celsius. तो हमारे पास क्या है, एक स्फेरिकल कंटेनर है और उसमें लिक्विड नाइट्रोजन स्टोर की जाती है। तो हम क्या कर लेते हैं कि एक स्फीयर बना लेते हैं। तो जैसे कि ये हमारे पास एक स्फीयर है और चलिए आगे देखते हैं। The container has a inner diameter of 0.5 metre and is covered with an evacuated reflective insulation composed of silica powder. तो जो कंटेनर है इसका डायमीटर कितना है, 0.5 मीटर। तो इसका डायमीटर है 0.5 मीटर। अब देखो जो ये स्फीयर है, इस स्फीयर की कोई भी थिकनेस नहीं दी गई है। तो जब थिकनेस नहीं दी जाती तो हम क्या करते हैं कि केवल एक ही सिंगल लाइन बनाते हैं। ऐसा नहीं कि हम ये इस तरह से दो लाइन बनाते हैं। तो हम क्या करेंगे, केवल एक ही इस तरह से सिंगल लाइन बनाएंगे, इस तरह से नहीं बनाएंगे, क्योंकि स्फीयर का केवल एक ही डायमीटर दिया गया है, इनर डायमीटर। तो हम क्या कर लेते हैं कि जो ये इंसुलेशन है, इस इंसुलेशन को बना देते हैं इसके ऊपर। तो ये क्या है, इंसुलेशन, और ये इंसुलेशन बनाई गई है सिलिका पाउडर से। The insulation is 25 mm thick and its outer layer is exposed to air at 27 degree Celsius. तो ये हमारे पास क्या है, इंसुलेशन है। और यहाँ पर आउटसाइड का टेम्परेचर कितना है एयर का, 27 डिग्री सेल्सियस। और देखिए इंसुलेशन की थिकनेस है 25 mm, तो ये कितना है, 25 mm। और देखिए जो इसकी रेडियस दी गई है स्फेरिकल कंटेनर की, वो कितनी है, 0.5/2। तो ये कितना है, 0.5/2। देखो हम मान लेते हैं कि ये क्या है, आर वन है और ये क्या है, are to है। तो इस तरह से हमारे पास आर वन कितना गिवन है, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं कि आर वन कितना है हमारे पास, 0.5/2। तो आर वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.25 मीटर।
ऐसा करते हैं कि अब हम आर टू भी कैलकुलेट कर लेते हैं। तो are to के लिए हम क्या करेंगे, आर वन में इसकी थिकनेस ऐड कर देंगे। तो R two equal to R one की वैल्यू कितनी है, point two five twenty five M M. तो इसे हम एम एम से मीटर में कन्वर्ट करेंगे, तो वन थाउजेंड से डिवाइड करेंगे तो कितना मिल जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव। तो अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा जीरो पॉइंट टू सेवन फाइव। तो ये हमारे पास are to है। और उसके बाद हमें दिया गया है कि जो इनसाइड का टेम्परेचर है वो कितना है, minus one ninety six degree Celsius. तो ऐसा कर लेते हैं कि जो यहाँ इनसाइड का टेम्परेचर है वो क्या है, टी वन, और जो आउटसाइड का टेम्परेचर है वो क्या है, टी टू। तो ऐसा मान लेते हैं। तो हमारे पास टी वन कितना गिवन है, minus one ninety six degree Celsius, और टी टू वो हमारे पास कितना है, ट्वेंटी सेवन डिग्री सेल्सियस। तो हमने सब कुछ लिख लिया। आगे देखते हैं क्या है, the convective heat transfer coefficient on outer surface. तो आउटर सरफेस का मतलब यहाँ पर हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट कितना है आपका, ट्वेंटी। तो ऐसा कर लेते हैं कि जो यहाँ पर हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट है उसे अगर एच नोट से रिप्रेजेंट किया जाता है तो हमारे पास एच नोट कितना है आउटर सरफेस के लिए, वो कितना है, ट्वेंटी। आगे देखते हैं हमारे पास क्या है, देखो latent heat of evaporation of nitrogen equal to two into ten की पावर फाइव जूल पर के जी। तो ये लेटेंट हीट है नाइट्रोजन की, और जो नाइट्रोजन की डेंसिटी है वो कितनी है, एट जीरो फोर। और देखो यहाँ पर क्या है, थर्मल कंडक्टिविटी है सिलिका पाउडर की। तो ये जो इंसुलेशन है इसकी थर्मल कंडक्टिविटी हमें कितनी दी गई है, पॉइंट जीरो जीरो वन सेवन। तो इसे लिख लेते हैं पॉइंट जीरो जीरो वन सेवन। और उसके बाद में देखो हमसे क्या फाइंड करने के लिए बोला गया है, find the rate of heat transfer. तो हमें क्यू की वैल्यू फाइंड करनी है, और इसमें बाद में क्या है, rate of N two boil off. तो हमें एन टू की रेट निकालनी है कि एन टू बॉयल होगी, तो जिस रेट से वो बॉयल होगी वो हमें रेट निकालनी है। तो सेकंड पार्ट में हमें क्या निकालना है, रेट ऑफ एन टू। तो चलिए सोल्व करते हैं इसे। तो सबसे पहले हम rate of heat transfer calculate कर लेते हैं। तो देखो इसके लिए क्या फॉर्मूला रहेगा आपका, यहाँ पर, यहाँ पर टेम्परेचर कितना है, टी वन, ये टेम्परेचर टी वन है, और यहाँ पर बाहर की तरफ कितना टेम्परेचर है, टी टू। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर देखो अगर आप मानते हो कि यहाँ पर तीन लेयर है, तो यहाँ सेंटर से लेकर के यहाँ तक, और फिर ये वाली, और फिर यहाँ आउटसाइड में, अगर तीन लेयर हैं तो यहाँ पर तीन रेजिस्टेंस रहेंगे। तो चलिए क्यू का फॉर्मूला लगाते हैं। तो सबसे ऊपर की तरफ क्या लिखा जाता है, टेम्परेचर डिफरेंस। तो टेम्परेचर तो यहाँ पर टी वन और टी टू ही है, तो ऊपर की तरफ लिख लेते हैं T one minus T two. ये आपका क्या हो गया, टेम्परेचर डिफरेंस।
और नीचे की तरफ क्या आएगा यहाँ पर थर्मल रेजिस्टेंस। तो यहाँ पर देखो नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन के लिए क्या आएगा यहाँ पर कन्वेक्शन रहेगा और कन्वेक्शन के लिए क्या लिखा जाता है वन अपॉन एच ए। तो देखो वन अपॉन एच ए। अब क्योंकि यहाँ पर इनसाइड के लिए तो हीट ट्रांसफ़र कोफिशिएंट नहीं दिया तो ये क्या रहेगा, जीरो रहेगा। अब इसके लिए देखो जो इंसुलेशन है, तो इंसुलेशन के लिए स्पेयर का क्या फॉर्मूला हमने ड्राइव किया था, वो था आपका R two minus R one upon four pi K R one R two, ये हमने ड्राइव किया था। और उसके बाद यहाँ पर कन्वेक्शन रहेगा और कन्वेक्शन के लिए क्या लिखा जाएगा, सेम यही वन अपॉन एच ए। तो वन अपॉन एच और एच की वैल्यू यहाँ पर क्या है, एच नोट, और एरिया यहाँ पर कितना रहेगा, देखो ये क्या है, स्पेयर है और स्पेयर का जो एरिया होता है सरफेस एरिया फोर पाई आर स्क्वायर। और देखो यहाँ पर रेडियस कितनी है, यहाँ पर रेडियस आर टू है, तो यहाँ पर क्या आएगा four pi R two square. तो ये हमारा रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र का फॉर्मूला है और इसकी वैल्यू यहाँ पर क्या है, जीरो है, क्योंकि हमें ये जो एच है इनसाइड के लिए नहीं दिया गया। तो चलिए इसमें वैल्यू पुट करते हैं और इसे सोल्व करते हैं। तो देखो हमारे पास टी वन कितना है, माइनस वन नाइन्टी सिक्स, और टी टू हमारे पास कितना है, ट्वेंटी सेवन, और are to हमारे पास कितना है, are to है हमारे पास पॉइंट टू सेवन फाइव, और आर वन हमारे पास कितना है, देखो आर वन कितना है, पॉइंट टू फाइव। उसके बाद फोर पाई, देखो यहाँ पर क्या है कि फोर पाई क्या है, कॉमन है, यहाँ पर भी है यहाँ पर भी है, तो फोर पाई को हम कहाँ पर लिख लेते हैं, ऊपर की तरफ। तो यहाँ पर क्या बचा, के, और के की वैल्यू है point zero zero one seven, और आर वन कितना है ये पॉइंट टू फाइव, और R two point two seven five. अब देखो एच नोट की वैल्यू कितनी है, एच नोट हमें दिया गया है ट्वेंटी, और are to हमारे पास कितना है पॉइंट टू सेवन फाइव। ऊपर वालों को सोल्व करने पर ये आएगा minus two eight zero two point three upon, इसे सोल्व करेंगे तो ये आएगा two one three point nine zero three, और इसे सोल्व करने पर आएगा पॉइंट सिक्स सिक्स वन, और फाइनली जब हम इसे सोल्व करेंगे तो ये आएगा माइनस थर्टीन पॉइंट जीरो सिक्स। तो ये आपका क्या है, रेट ऑफ हीट ट्रांसफ़र।
अब इसकी वैल्यू नेगेटिव है तो इसका मतलब क्या है, जो Heat transfer होती है वो आपकी आउटसाइड से सेंटर की तरफ होती है। अब इसका देखो सेकंड पार्ट देखते हैं जिसमें हमें नाइट्रोजन की रेट कैलकुलेट करनी है। तो देखो इसके लिए तो हमने कोई फॉर्मूला नहीं पढ़ा, फिर भी ये एग्जाम में आ सकता है, तो इसे हम देखते हैं। इसमें हमें कैलकुलेट करना है रेट ऑफ एन टू। तो देखो आपको पता होगा कि रेट का मतलब क्या है कि हम टाइम से डिवाइड करते हैं। तो टाइम से डिवाइड करने का मतलब क्या होता है कि नीचे की तरफ क्या आना चाहिए, सेकंड आना चाहिए या आवर आना चाहिए। नीचे की तरफ क्या रहेगा, सेकंड, और ऊपर की तरफ क्या रहेगा, केजी। अगर हमें इस तरह की कुछ क्वांटिटी मिल जाती है तो हम कह सकते हैं कि जो हमारे पास नाइट्रोजन है वो किसकी फॉर्म में है, रेट की फॉर्म में है। तो फाइनली हमें क्या निकालना है, केजी पर सेकंड। तो केजी पर सेकंड हम किस तरह से निकाल सकते हैं, हम यहीं पर देखते हैं। जो हमारे पास ये हीट आई है ये किसकी फॉर्म में है, ये आपकी मिली है जूल पर सेकंड, क्योंकि वोट क्या होता है, जूल पर सेकंड। और जो हमारे पास यहाँ पर लेटेंट हीट दे रखी है वो किसकी फॉर्म में है, जूल पर केजी। तो जब हम इस क्यू में, मतलब कि जूल पर सेकंड में, इस लेटेंट हीट की यूनिट क्या है, जूल पर केजी, इससे डिवाइड करेंगे जूल पर केजी से, तो देखो ये जूल से जूल कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बचेगा, केजी पर सेकंड। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम क्यू को डिवाइड करेंगे आपका लेटेंट हीट से तो हमें क्या मिलेगा, रेट ऑफ एन टू। तो फाइनली हमें इसमें क्या करना है कि इसमें हमें यही करना है कि Q upon latent heat of evaporation. तो इसे हम लिख लेते हैं यहाँ पर। तो चलिए यहाँ पर सभी की वैल्यू पुट कर देते हैं। क्यू की वैल्यू कितनी है, थर्टीन पॉइंट जीरो सिक्स, लेटेंट हीट की वैल्यू कितनी है, टू इंटू टेन की पावर फाइव, इसकी वैल्यू हमें दे रखी है टू इंटू टेन की पावर फाइव, और इसकी यूनिट कितनी आएगी, केजी पर सेकंड। तो डिवाइड करने पर ये हमें मिलेगा six point five three into ten की पावर माइनस फाइव के जी पर सेकेंड। इसे हम के जी पर आवर में भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो के जी पर आवर में लाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसमें, इसमें हम छत्तीस सौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, के जी पर आवर। तो छत्तीस सौ से मल्टीप्लाई करने पर ये आएगा पॉइंट टू थ्री फाइव और इसकी यूनिट अब क्या है, के जी पर आवर।
तो इस तरह से हमने rate of N two calculate कर लिया। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इससे अगले वाली वीडियो में हम क्वेश्चन नंबर थ्री करेंगे, जो एकेडमिक की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आज की वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं अगले वाली वीडियो में।